Hello everyone, welcome and welcome back to my new video. तो आज मैं आपको टेस्ट सीरीज के बारे में बताने वाली हूँ, mppsc prelims 2024 के लिए टेस्ट सीरीज। कल मैं मार्केट गई थी और वहाँ मैंने दस बारह टेस्ट सीरीज़ देखी, उनमें से मैं तीन सेलेक्ट करके लाई हूँ। मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छी लगी और मैं इनके बारे में भी बताऊँगी कि इनमें क्या-क्या खास है। तो ये रही मेरे सामने टेस्ट सीरीज़, ठीक है। तो अभी एफ एल टीज़ नहीं आ रही हैं, टॉपिक वाइज है, यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज़ मिल रही है। तो पूरी टेन यूनिट, जैसे सिलेबस में टेन यूनिट है तो टेन यूनिट के अकॉर्डिंग हर कोचिंग की, ठीक है। एफ एल टी अभी नहीं मिल रही है। तो मैं तीन कोचिंग्स की लाई हूँ, उत्कर्ष, mgics और चेतन मीना इंस्टीट्यूट, ठीक है। ये तीनों मुझे, वैसे सारी टेस्ट सीरीज अच्छी होती है, पर ये अपना व्यक्तिगत भी रहता है कि हमें कौन सी अच्छी लगती है। तो मुझे उत्कर्ष की, mgics और चेतन मीना, ये तीन मैं लेके आई हूँ। और हाँ, ये मैं, मुझे व्यक्तिगत अच्छी लगी इसलिए मैं लेके आई हूँ। आपको व्यक्तिगत रूप से कोई और भी टेस्ट सीरीज अच्छी लग सकती है, इसमें कोई बुराई नहीं है। तो आपको जो अच्छा, आपको जो भी टेस्ट सीरीज अच्छी लगती है वो आप कर सकते हैं, स्वेच्छा से ले सकते हैं। या फिर आपको टेस्ट सीरीज नहीं पसंद है तो आप अपनी कोई भी एमसीक्यू प्रैक्टिस की बुक लेके अपने रूम में बैठ के, अपने घर में बैठ के, लाइब्रेरी में बैठ के क्वेश्चंस लगा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि टेस्ट सीरीज नहीं करना चाहिए तो मत करिए, आप एमसीक्यू प्रैक्टिस कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है जिनको, अम, बिना टेस्ट सीरीज के ही निकाल लेते हैं प्री, बस एमसीक्यू प्रैक्टिस करके और सिलेबस को बार-बार रिवाइज करके। मैंडेटरी नहीं है, बस ये अच्छी लगी मुझे इसलिए एक सजेशन है कि अगर आपको लेना है तो आप लेने जाओ तो इनको भी देख सकते हो। दस बारह टेस्ट सीरीज देखोगे तो उनमें इनको आप कंसीडर कर सकते हो कि हाँ देख लेते हैं, ठीक है। तो मुझे तो सब, इन तीनों में, अगर मैं ये तीन लेके आई हूँ, पर इन तीनों में मुझे सबसे अच्छी ना उत्कर्ष की लगी है। ये उत्कर्ष के ऐसे दो बुकलेट हैं और ये पूरे जो टेन यूनिट है, दोनों टेन यूनिट इन दोनों बुकलेट में है। मतलब एक यूनिट का एक टेस्ट पेपर हंड्रेड क्वेश्चन, ठीक है। तो ऐसे टेन यूनिट के इसमें है वन टू टेन उत्कर्ष की है। इसकी अ, अच्छी बात क्या लगी, इसमें डिस-, डिस्क्रिप्शन वगैरह भी इसका बहुत अच्छे से दिया हुआ है, काफ़ी अच्छे से। तो ये बात मुझे काफ़ी अच्छी लगी इसकी। और क्वेश्चन भी मैंने देखे तो क्वेश्चन भी मुझे काफ़ी अच्छे लगे इसके। तो उत्कर्ष मुझे अच्छी लगी। अगर इन तीनों में से ये होता कि मुझे एक ही टेस्ट सीरीज लेनी है तो मैं उत्कर्ष लेती, उत्कर्ष लेती मैं, ठीक है, उत्कर्ष।
वैसे मैं mgics लेती हूँ, लेकिन अभी मैं, मुझे उत्कर्ष अच्छी लगी तो मैं उत्कर्ष लेती हूँ। फिर चेतन मीना भी अच्छी है। चेतन मीना की बस ये एक बुकलेट है और इसमें वन टू सिक्स यूनिट तक है, फोर यूनिट इसमें नहीं है, सेवन एट नाइन टेन। इसमें क्या हुआ है, जैसे कि अभी ये दोनों जो टेस्ट सीरीज है ना, उनमें टेस्ट पेपर है और उनके आंसर अलग से दिए हुए हैं कि ये आंसर की है डिस्क्रिप्शन के साथ। बट चेतन मीना में क्या है, क्वेश्चन है, क्वेश्चन के नीचे उसका आंसर है और फिर उसका डिटेल में डिस्क्रिप्शन है बहुत ज़्यादा। तो एक होता है ना कि किसी सबका अपना अपना एक अलग स्टाइल होता है, किसी किसी को ये रहता है ना कि तुरंत ही जिसको आंसर देखना हो या फिर ऐसे, तो किसी किसी को ऐसा रहता है अच्छा इसका क्या होगा, फिर पांच पेज ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये होगा। अगर किसी को ऐसा नहीं करना तो वो चेतन मीना ले सकता है। क्वेश्चन तो चेतन मीना के अच्छे होते ही हैं और इस बार ये है कि इसके आंसर साथ में दे दिए गए हैं ताकि अगर आप जल्दबाजी में रिवाइज़ करना चाहो तो आपका आंसर देखने में, ढूंढने में टाइम वेस्ट ना हो। अगर आपने कोई टॉपिक पढ़ा और आपको सरसरी निगाह से एक जल्दी से इस टॉपिक के कौन कौन से क्वेश्चन है सारे मैं कर लूँ, उस अकॉर्डिंग अगर आपको करना है तो आप चेतन मीना ले सकते हो। इतनी मोटी है और इसमें सिक्स यूनिट तक है। और फिर ये है, अच्छा ये तो ये mgics भी है फिर, हाँ mgics, mgics की है ये, इसमें भी दो बुकलेट है और इसमें भी दो बुकलेट है और ये इसमें भी टेन यूनिट कवर है, वन टू टेन यूनिट तक है, मतलब एक से टेन यूनिट तक के आप टेस्ट लगा सकते हो इसमें, ठीक है। और टॉपिक वाइज है, हिंदी इंग्लिश दोनों में, सब में हिंदी इंग्लिश में क्वेश्चंस हैं, हाँ सब में है, इसमें है, यस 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 सब में है डिस्क्रिप्शन, सब कुछ हिंदी इंग्लिश डिस्क्रिप्शन देखना पड़ेगा कि ओ ओ ओके। चेतन मीना में ये है कि अगर कोई इंग्लिश मीडियम वाला है ना चेतन मीना में, तो जैसे क्वेश्चन है उसका आंसर है, ठीक है, तो जो उसका डिस्क्रिप्शन होता है आंसर क्वेश्चन का, वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में दिया हुआ है पैराग्राफ करके, देख लो ऐसे दोनों में दिया हुआ है, तो इंग्लिश मीडियम वालों के लिए काफ़ी अच्छी है अगर ऐसे देखा जाए तो। और बाकी सब में जो है डिस्क्रिप्शन हिंदी में दिया हुआ है। अम, एक बार इसको भी मैं चेक कर लेती हूँ उत्कर्ष को।
उत्कर्ष में भी डिस्क्रिप्शन जो है ना वो हिंदी में ही दिया हुआ है, बस एक चेतन चेतन मीना बस एक ऐसी है जिसमें क्वेश्चन का जो आंसर है वो उसका आंसर डिस्क्रिप्शन जो है वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में दिया हुआ है। बाकी क्वेश्चन की बात रही तो क्वेश्चन तीनों में हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में दिए हुए हैं और ये तीनों मुझे पर्सनली अच्छी लगी। अगर मुझे कोई बोले कि इन तीनों में से तुमको सिर्फ एक ही लेना है तो मैं उत्कर्ष ले लूँगी और बस। और अभी तो काफ़ी टाइम है तो आप ऐसा नहीं कि केवल एक ही, आप दस टेस्ट तो है एक टेस्ट मतलब कोचिंग में अगर टॉपिक वाइज देखा जाए तो, तो आप कोई एक लगाने के बाद दूसरी भी ले सकते हो, ठीक है। उत्कर्ष लगाने के बाद एम जी एस एस भी ले सकते हो, या एम जी एस एस लगाने के बाद आपको, या फिर चेतन मीना, जो भी आपका फेवरेट कोचिंग है या फिर जिससे भी आपको ट्रस्ट होता है ना, एक बिलीव सिस्टम होता है, तो आपका भी जिसमें बिलीव हो आप वही वही टेस्ट सीरीज ले सकते हो और उसके क्वेश्चन कर सकते हो या फिर नहीं भी ले सकते हो। मैंने आपको बताया कि ये मुझे अच्छी लगी है, इनको आप एक बार देख सकते हो। I hope आपको मेरा ऑनेस्ट रिव्यू पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो यार, रिक्वेस्ट है प्यार से। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।